Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, प्रस्तुत है आज की ब्रेकिंग न्यूज़। आठवीं तक के सभी स्कूल चौदह तक बंद। बारह साल में तीसरी संस्था को मिलेगा टीईटी का जिम्मा। नए आयोग के आने तक अभी फंसी रहेगी टीजीटी, पीजीटी व एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती। ठंड का रेड अलर्ट, घने कोहरे और शीतलहर की चेतावनी। शिक्षकों को पेपर सेट करने जाना पड़ सकता है स्कूल। नियमित निकाय होगा शिक्षक सेवा चयन आयोग। छुट्टियाँ निरस्त करने पर 20 बीएसए तलब। लखनऊ जाएगा उच्च शिक्षा निदेशालय। आइए देखते हैं दोस्तों खबरें विस्तार से। जी हाँ दोस्तों, आप देख पा रहे हैं खबरें विस्तार से KINSMAN eHUB यूट्यूब चैनल पर। लखनऊ शीतलहर को देखते हुए माध्यमिक शिक्षा निदेशक महेंद्र देव ने आठवीं तक के सभी बोर्डों के सभी स्कूलों में 14 जनवरी तक छुट्टी कर दी है। वहीं नौवीं से बारहवीं तक की कक्षाओं का संचालन सुबह 10 से दोपहर दो बजे के बीच ही किया जाएगा। वहीं अधिकारियों के अनुसार जहां जिलाधिकारी ने स्थानीय स्तर पर अवकाश घोषित किया है, वहां उस हिसाब से नौवीं से बारहवीं तक अवकाश रहेगा। बारह साल में तीसरी संस्था को मिलेगा टीईटी का जिम्मा। शिक्षक भर्ती के लिए अनिवार्य शिक्षक पात्रता परीक्षा टीईटी का आयोजन पहली बार 2011 में माध्यमिक शिक्षा परिषद यानी यूपी बोर्ड ने किया था। 12 साल के सफर के बाद टीईटी अब उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग कराएगा। 12 साल में टीईटी की जिम्मेदारी तीसरी संस्था को सौंपी जाएगी। सूबे में परिषदीय प्राथमिक और उच्च प्राथमिक विद्यालयों में शिक्षक भर्ती के लिए यूपी में जुलाई 2011 में आरटीई लागू करते हुए टीईटी अनिवार्य कर दिया गया था। पहली बार नवंबर 2011 को टीईटी आयोजित किया गया था। इसमें तीन लाख से ज़्यादा अभ्यर्थियों ने क्वालिफाई किया था। इस परीक्षा के बाद बेहतर रैंक के लिए सैकड़ों अभ्यर्थी से लाखों रुपए लेने के आरोप लगे थे। टीईटी में धांधली के आरोप में तत्कालीन माध्यमिक शिक्षा निदेशक संजय मोहन को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया था। इसके बाद टीईटी की जिम्मेदारी परीक्षा नियामक प्राधिकारी पीएनपी को सौंप दी गई। तब से अब तक टीईटी पीएनपी आयोजित करा रहा है। प्रयागराज प्रदेश के अशासकीय सहायता प्राप्त महाविद्यालय के असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती और अशासकीय विद्यालयों में सहायक अध्यापक टीजीटी एवं प्रवक्ता पीजीटी भर्ती के लिए अभ्यर्थियों को अभी इंतजार करना पड़ सकता है। प्रदेश में नए शिक्षा आयोग के गठन की कवायद तेज होने के बाद ये भर्तियाँ अब नए आयोग के अस्तित्व में आने तक फंस सकती हैं। मुख्यमंत्री ने बेसिक माध्यमिक एवं उच्च शिक्षा में शिक्षक भर्ती के लिए एक आयोग के गठन की बात कही है। इसके लिए प्रस्ताव भी मांग लिया गया है। ऐसे माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड और उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग को अब नए शिक्षा सेवा आयोग में समाहित कर लिया जाएगा। वहीं राजकीय विद्यालयों महाविद्यालयों की भर्तियाँ भी नए आयोग के माध्यम से कराए जाने की तैयारी है। साथ ही बेसिक शिक्षा विभाग में शिक्षकों की भर्ती भी अब नए आयोग के माध्यम से ही होगी। चयन बोर्ड की ओर से अशासकीय विद्यालयों में टीजीटी, पीजीटी के चार हज़ार एक सौ तिरसठ पदों पर भर्ती के लिए अगस्त 2022 में आवेदन की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है, लेकिन चयन बोर्ड में सदस्यों के सभी 10 पद रिक्त पड़े हैं और अध्यक्ष भी अप्रैल 2023 में रिटायर होने जा रहे हैं। परीक्षा तिथि अभी तक घोषित नहीं की गई है और न ही नए सदस्यों की नियुक्ति की गई है। ऐसे में नए शिक्षा आयोग के गठन होने तक यह भर्ती फंस सकती है। वहीं उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग की ओर से शासकीय महाविद्यालयों में असिस्टेंट प्रोफेसर के एक हज़ार सत्रह पदों पर भर्ती के लिए आवेदन की प्रक्रिया अगस्त 2022 में पूरी हो चुकी है। अभी तक परीक्षा तिथि घोषित नहीं हुई है। वह आयोग, वह आयोग ने भी अब तक असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती की परीक्षा की तिथि घोषित नहीं की है।
ठंड का रेड अलर्ट, घने कोहरे और शीतलहर की चेतावनी। लखनऊ, घने कोहरे के साथ गलन भरी भीषण ठंड ने प्रदेश में जनजीवन अस्त व्यस्त कर दिया है। हड्डियों तक को कपा देने वाली ठंड से मंगलवार को लोग घरों के भीतर भी ठिठुरते रहे। मौसम विभाग ने अगले दो दिनों के लिए प्रदेश के कई हिस्सों में घने कोहरे, शीतलहर और कोल्ड डे कंडीशन को लेकर रेड अलर्ट जारी किया है। कई जिलों के लिए येलो और ऑरेंज अलर्ट जारी करते हुए अत्यधिक खराब मौसम की भी चेतावनी जारी की है। प्रदेश में कानपुर मंगलवार को सबसे ठंडा रहा। मौसम विभाग के मुताबिक यहाँ न्यूनतम पारा 3.6 डिग्री सेल्सियस रहा। यह सामान्य से 5 डिग्री कम दर्ज किया गया। दिन का पारा सामान्य से 12 डिग्री सेल्सियस गिरकर 10.2 डिग्री दर्ज हुआ। लखनऊ में अधिकतम तापमान सामान्य से 10.3 डिग्री लुढ़का, ये 10.6 डिग्री सेल्सियस दर्ज हुआ। न्यूनतम तापमान बीते 24 घंटे की तुलना में 3.3 डिग्री कम 6.7 डिग्री दर्ज हुआ। आंचलिक मौसम विज्ञान केंद्र के वरिष्ठ मौसम वैज्ञानिक मोहम्मद दानिश के मुताबिक अगले दो दिन तक ऐसे मौसम रहने के संकेत हैं। घना कोहरा, शीतलहर के अलावा कोल्ड डे कंडीशन सक्रिय रहेगी। लखनऊ, कानपुर, सहारनपुर, मेरठ समेत अधिकतर जिलों में रेड अलर्ट। लखनऊ, सीतापुर, गोंडा, बलरामपुर, अयोध्या, बाराबंकी, श्रावस्ती, बहराइच, उन्नाव, रायबरेली, अमेठी, हरदोई, कन्नौज, कानपुर, गोरखपुर, सुल्तानपुर, जौनपुर, सिद्धार्थनगर समेत आसपास के इलाकों के लिए मौसम विभाग ने दो दिन तक रेड अलर्ट जारी किया है। अवध समेत कई जिलों में पारा तेजी से धड़ाम। प्रदेश के कई जिलों में दिन का अधिकतम और न्यूनतम तापमान सामान्य से बहुत कम दर्ज हुआ। अवध में भी दिन के अधिकतम और न्यूनतम पारे में भारी गिरावट हुई। गलन भरी ठंड से बेहाल किया। सुल्तानपुर में न्यूनतम तापमान पाँच दशमलव पाँच डिग्री, फैजाबाद में पाँच दशमलव पाँच, गोंडा में छः, बहराइच में पाँच, रायबरेली में सात डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। बहराइच और आगरा में दिन का तापमान क्रमशः ग्यारह और तेरह दशमलव एक डिग्री रहा। यह सामान्य से नौ डिग्री कम रहा। शिक्षकों को पेपर सेट करने जाना पड़ सकता है स्कूल। लखनऊ स्कूलों की छुट्टी के संबंध में जिलाधिकारी ने संशोधित आदेश जारी किया है। फिलहाल चार से सात जनवरी तक सर्दी को देखते हुए स्कूल बंद किए गए हैं। यदि मौसम खराब रहा तो छुट्टियां और बढ़ाई जा सकती हैं। डीएम सूरपाल गंगवार ने बताया कि जिन स्कूलों में प्री बोर्ड है वहां पेपर सेट करने के लिए अध्यापकों को बुलाया जा सकता है। प्री बोर्ड के नाम पर सात जनवरी तक छात्रों को नहीं बुलाया जा सकता। नियमित निकाय होगा शिक्षा सेवा चयन आयोग। लखनऊ अध्यापकों की नियुक्ति के लिए एक आयोग का निर्देश देते हुए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि पारदर्शिता और नीतिगत सुधारों के तहत एक ही शिक्षा सेवा शिक्षक सेवा चयन आयोग होना चाहिए। इससे शिक्षकों के समयबद्ध चयन, मानव संसाधन का बेहतर उपयोग और वित्तीय अनुशासन आएगा। आयोग को एक स्वायत्तशासी नियमित निकाय का स्वरूप दिया जाएगा। प्रदेश में साठ से अस्सी वर्ष पुराने सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में अवस्थापना सुविधाएं नहीं है। मुख्यमंत्री ने निर्देश दिए हैं कि अधिकारी इन विद्यालयों के लिए बेहतर कार्ययोजना तैयार कर प्रस्तुत करें। मुख्यमंत्री ने कहा कि संस्कृत विद्यालयों में अवस्थापना सुविधाओं के विकास के साथ छात्रवृत्ति भी दी जानी चाहिए। लखनऊ बेसिक शिक्षा परिषद के प्रयासों के बाद भी शिक्षिकाओं का उत्पीड़न नहीं रुक रहा है। अब भी उन्हें मातृत्व अवकाश और बाल देख रेख अवकाश के लिए परेशान किया जा रहा है। ऐसे 20 जिलों के बीएससी बेसिक शिक्षा अधिकारियों को नोटिस जारी कर स्पष्टीकरण मांगा गया है। उन्होंने बिना किसी वाजिब कारण के शिक्षिकाओं की छुट्टियां निरस्त क्यों कर दी? महानिदेशक विजय किरण आनंद ने पाँच जनवरी तक जवाब तलब किया है।
प्रयागराज नए साल के जश्न के बीच सोमवार की शाम सोशल मीडिया पर वायरल हुए एक शासनादेश ने शहरियों को मायूस कर दिया। यह आदेश उच्च शिक्षा विभाग के विशेष सचिव डॉक्टर अखिलेश कुमार मिश्र की ओर से उच्च शिक्षा के निदेशक को भेजा गया है, जिसमें उनसे उच्च शिक्षा निदेशालय को लखनऊ स्थानांतरित करने का प्रस्ताव तैयार कर शासन को तत्काल उपलब्ध कराने को कहा गया है। शासनादेश में उन्होंने स्पष्ट किया कि शासकीय कार्यहित में उच्च शिक्षा निदेशालय प्रयागराज को स्थानांतरित कर लखनऊ में प्रतिस्थापित करने के निर्देश उच्च स्तर से प्राप्त हुए हैं। निदेशक से कहा गया है कि इस मामले में सुस्पष्ट और सुविचारित प्रस्ताव तैयार कर तत्काल उपलब्ध कराएं। उच्च शिक्षा निदेशालय को लखनऊ स्थानांतरित करने की कोशिश पूर्व में भी हो चुकी है, लेकिन विरोध के कारण ऐसा नहीं हो सका। चौबीस अप्रैल 2009 को शासन के अनु सचिव आर के मिश्र ने इस बारे में आदेश जारी किया था, जिसका शिक्षा निदेशालय मिनिस्ट्रियल कर्मचारी संघ ने जमकर विरोध किया था। इस कारण प्रक्रिया रोकनी पड़ी थी। इस बार जारी आदेश की भाषा से लोग डरे हुए हैं, क्योंकि इसमें लिखा है कि निर्देश उच्च स्तर से प्राप्त हुए हैं। इस बारे में उच्च शिक्षा निदेशक डॉक्टर अमित भारद्वाज का कहना है कि शासन से पत्र मिला है, इसी सप्ताह प्रस्ताव तैयार कर भेज दिया जाएगा। तो दोस्तों, ये रहा आज का ब्रेकिंग न्यूज़। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई जानकारी लेकर, तब तक के लिए नमस्कार।